दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं LG की 6 in 1 convertible technology के बारे में। दोस्तों ये टेक्नोलॉजी LG के 2022 मॉडल और 2023 दोनों ही मॉडल में देखने को मिलती हैं, लेकिन हम बात करेंगे कि इन दोनों ही मॉडल्स के अंदर जो ये टेक्नोलॉजी मिल रही है उसके अंदर क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं और वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि इसी तरीके के यूजफुल टिप्स के वीडियो आपको हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे, जो कि आपका नॉलेज बढ़ाते रहेंगे। दोस्तों एसी लेने से पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पता होना बहुत ज़रूरी होता है, जैसे कि आपको अपने रूम एटमॉस्फेयर के हिसाब से कितने टन का एसी लेना चाहिए, जैसे कि वन टन, 1.5 टन या फिर टू टन। रूम एटमॉस्फेयर के हिसाब से कौन सी टेक्नोलॉजी का एसी लेना चाहिए, जैसे कि इन्वर्टर एसी लें या फिर एक नॉन इन्वर्टर एसी लें। एसी में स्टार रेटिंग कितनी इंपॉर्टेंट होती है और उसका क्या मतलब होता है। तो दोस्तों आपको इसके ऊपर हमारा बना हुआ detail video AC buying guide video ज़रूर देखना चाहिए। उस वीडियो के लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों में मिल जाएगी। दोस्तों वैसे LG ने 2023 के एयर कंडीशनर के मॉडल अपने मार्केट में लॉन्च कर दिए हैं। अगर आप भी अपने लिए LG के एयर कंडीशनर लेने के लिए प्लान कर रहे हैं और कंफ्यूज है 2022 और 2023 के मॉडल के बीच में, तो दोस्तों इसके ऊपर हमने एक डिटेल वीडियो आपके लिए बनाया हुआ है, वो वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए। उस वीडियो के लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन दोनों में मिल जाएगी। दोस्तों अब बात करते हैं LG के six in one convertible modes technology के बारे में। तो दोस्तों 2022 और 2023 दोनों में ही दोस्तों आपको ये ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें आप एसी के वाटेज को कम कर सकते हैं। सपोज अगर आपको रिक्वायरमेंट उतनी नहीं है, जैसे कि 40% पर आप एसी को चला सकते हैं, 60% पर चला सकते हैं, 80% पर चला सकते हैं और 100% कैपेसिटी में भी चला सकते हैं। पांचवा मोड आपको मिलता है दोस्तों एआई मोड, जिसमें एसी खुद सेंस करता है कि आपके रूम के अंदर कितने टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट है, उस हिसाब से कूलिंग को मैनेज करता है। इसे दोस्तों आप ऑटो मोड भी कह सकते हैं। लेकिन जो छठा मोड मिलता है दोस्तों वो मिलता है आपको 110% कैपेसिटी वाला मोड, जिसमें आप एसी के वाटेज को बढ़ाकर एसी से ज़्यादा कूलिंग ले सकते हैं। 2022 के मॉडल में दोस्तों जो 110% का मोड था उसे आप मैक्सिमम 90 मिनट्स तक चला सकते थे, लेकिन दोस्तों जो 2023 के मॉडल है उसके अंदर इस मोड को विराट मोड कहा जाता है और आप एसी को नॉन स्टॉप 110% पर चला सकते हैं और फास्ट कूलिंग ले सकते हैं। लेकिन इसका फायदा भी है और नुकसान भी है। फायदे की बात करें तो दोस्तों सपोज अगर आपके एरिया में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है और टेम्परेचर कुछ कुछ दिन जो है वो काफ़ी ज़्यादा चला जाता है और आपको ज़्यादा कूलिंग की रिक्वायरमेंट है, या फिर आपके घर में कोई फंक्शन है, ज़्यादा मेंबर आपके रूम के अंदर हैं और आप कूलिंग ज़्यादा चाहते हैं, तो भी आप इस मोड से जो है वो एसी के वाटेज को बढ़ाकर ज़्यादा कूलिंग ले सकते हैं। आपको ये फ़ायदा देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों इसका नुकसान भी है। नुकसान ये है कि सपोज अगर आपने 110 परसेंट कैपेसिटी की विराट मोड को ऑन कर दिया है और आप उसे वापस से रीसेट करना भूल गए हैं या फिर आप उसे चेंज करना भूल गए हैं, तो फिर एसी लगातार 110% कैपेसिटी पर काम करता ही रहेगा और ऐसे में दोस्तों आपको जो बिजली का बिल है वो काफ़ी ज़्यादा आएगा। बिजली के मीटर की जो बत्ती है वो लगातार जो है वो घूमती रहेगी और आपका बिजली का बिल काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आने वाला है, तो इसका ये नुकसान भी आपको देखने को मिलता है। वहीं पर 2022 का मॉडल में दोस्तों आपको जो ये मोड है उसे आप 90 मिनट्स मैक्सिमम तक ही चला सकते थे, जिससे कि दोस्तों आपको कूलिंग भी मिल जाती थी एक टाइम ड्यूरेशन के दौरान और आपका एसी जो है वो ऑटोमेटिक वापस अपने नॉर्मल वाटेज रेंज पर आ जाता था। लेकिन विराट मोड का जो ऑप्शन है वो 2023 के अंदर मॉडल में मिल रहा है, वो आपके लिए एक फ़ायदे का सौदा है और साथ में घाटे का सौदा भी आपके लिए साबित हो सकता है। तो दोस्तों ये रही कंप्लीट डिटेल्स एलजी के 6 in 1 convertible modes technology के बारे में, जहां पर हमने एक एक मोड के बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी है और साथ में आपको डिफरेंसेस भी बताया है। दोस्तों उम्मीद है आपको इस वीडियो के माध्यम से इन मोड्स के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जरूर मिल गई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और दोस्तों अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, आपके सवालों का रिप्लाई आपको हमारी ओर से मिल जाएगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।